सिर्फ भारत को ही नहीं, सौर ऊर्जा का फायदा पूरी दुनिया को मिल सकता है। कॉफी और कोको का देश निकारागुआ भी इनमें से एक है। यहाँ की पहाड़ियों में पैदा होने वाली फलियां दुनिया की सबसे अच्छी फलियों में गिनी जाती हैं, लेकिन जलवायु परिवर्तन की वजह से सूखा बढ़ा है और बारिश में भी आंधी तूफान आने लगा है। छोटे किसानों पर इसका खासा बुरा असर पड़ा है। अब गैर सरकारी संगठन उद्योग और शिक्षा संस्थानों के साथ मिलकर किसानों की मदद कर रहे हैं ताकि वे मौसमी बदलाव का सामना कर सकें।
निकारागुआ की गर्मियां, जमीन इतनी सूखी है कि आग लग जाती है।
Aquí mismo hay una cantidad de dióxido de carbono que está subiendo a, a la atmósfera.
यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड की भारी मात्रा पर्यावरण में जा रही है।
Entonces, esto tiene un efecto altamente negativo para el calentamiento global y por, y por ende para el cambio climático.
मतलब इससे जलवायु परिवर्तन और Global वार्मिंग पर बहुत बुरा असर पड़ रहा है।
Entonces, el productor, al hacer esta práctica, se está suicidando él mismo.
इस तरह काम करके किसान खुद अपना नुकसान कर रहे हैं। जमीन बंजर हो रही है, पर्यावरण में प्रदूषण बढ़ रहा है और जलवायु बदल रही है।
Está destruyendo la fertilidad del suelo, está contaminando el ambiente y está contribuyendo al cambio climático.
निकारागुआ के किसान इस समय सूखे से लड़ रहे हैं। नहरें सूखी पड़ी हैं और कुछ इलाकों में पिछले छह महीनों से बारिश नहीं हुई। खुआना रामिरेज को भी परेशानी हो रही है। केले के पौधे आधे सूख गए हैं। मक्के और बीन्स तभी उगाए जा सकेंगे जब बारिश होगी।
Mira, nada más nublado no, no, no te ha dado mucho problema. Está secando bien.
फसल जब नहीं कट रही हो तो खुआना इस डिब्बे का इस्तेमाल कर खाने पीने का इंतजाम करती हैं।
La sombra y ahora ya es bonito.
ये एक सोलर ड्रायर है जिसे सोफिया कास्तियो यूरोपीय संघ की मदद से यहाँ लाई हैं। इसमें दालचीनी को सुखाया जाता है और किसान अतिरिक्त कमाई कर सकते हैं। 1000 वॉट वाले ड्रायर में कोको बीन्स आराम से सूख जाते हैं। इन्हें खुली हवा में सुखाने की जरूरत नहीं। इससे मौसम पर निर्भरता भी खत्म हो गई है। पास में किसानों के कोऑपरेटिव ने नई तकनीक का इस्तेमाल किया है। इनके पास एक सोलर ड्रायर है जिसकी क्षमता 1000 वॉट से भी ज्यादा है। दो दिनों में साढ़े चार सौ किलो मक्का, बीन्स या धान आराम से ड्रायर में सुखाया जा सकता है। इसमें नमी मापने के लिए भी उपकरण है जिससे किसानों को पता चल जाता है कि उनकी फसल कितनी सूखी है।
Perdí el 50% de mi producción.
एक बार तो मेरी आधी फसल बर्बाद हो गई।
Uno fue, ¿verdad?, de que eh, hubieron dos semanas de lluvia en el momento de, de- de la cosecha.
फसल काटने के बाद दो हफ्ते तक लगातार बारिश होती रही।
Yo empaqué eh, el grano, pero yo no me percaté de que él todavía estaba secado, que llevaba mucha humedad.
मैंने बीन्स बोरियों में डाले थे, लेकिन ये नहीं सोचा था कि ये पूरी तरह सूखे नहीं होंगे। इनमें फफूंद लग गया।
Entonces, ese fue el motivo de, de la pérdida.
राजधानी मानागुआ में सोलर ड्रायर को असेंबल किया जाता है। इसके पुर्जे ऑस्ट्रिया की कंपनी कोना से आते हैं। निकारागुआ में ऐसी 80 मशीनों को काम पर लगाया गया है। इससे फसल भी बचती है और पर्यावरण को नुकसान नहीं होता।
Con nuestro sistema logramos cambiar la quema de leña para el secado del cacao con energía solar en el municipio concretamente de Gualala, donde indiscriminadamente se corta el bosque para conseguir esa leña y no se reforesta ni se recuiden los árboles.
हमारे इस सिस्टम से हम कोको बीन्स को सौर ऊर्जा की मदद से सुखा सकते हैं। पहले हम लकड़ी की आग में इन्हें सुखाते थे। खुलाला में जंगलों को बेतहाशा काटा जा रहा है ताकि सुखाने के लिए लकड़ी मिल सके। किसी ने दोबारा पेड़ लगाने के बारे में नहीं सोचा है और जल्द ही वहाँ एक भी पेड़ नहीं बचेगा।
Entonces, dentro de unos muy poquitos años, no tenemos árboles ni siquiera para que nos den oxígeno.
लियोन यूनिवर्सिटी में देश की सबसे शक्तिशाली मशीन है। 40 वर्ग मीटर में फैले पैनल सूरज की रोशनी सोखते हैं। खाद्य तकनीक पढ़ रहे छात्र इस उपकरण से भी खूब सीख लेते हैं। छात्र और शिक्षक इसके ज़रिए किसानों के लिए नई तकनीक खोज रहे हैं। निकारागुआ में अब केवल बारिश का इंतज़ार है। दो हफ़्ते से लोग बादलों की ताक में हैं।